Assalamualaikum Classics We are doing exercise 7B And आज हमने Question No.6 से आनवर्ड आगे Question करने है So Question No.6 is Adila save 16% of her monthly salary Adila कितना percent save कारी है? 16% of her monthly salary और हमें monthly salary फिर उसकी गिवन है इफ शी गेट रुपीज 21,000 पर मन्थ अगो इसकी save income है 21,000 पर मन्थ 21,000 पर मन्थ How much does she save every month? तो वो एक मामें कितने percent या कितनी रुपीज percentage हो given है? कितने रुपीज सेव करती है? So सबसे पहले हमें पता चला कि Adila की salary total थी रुपीज 21,000 पर मन्थ ठीक है? लिखा हमने और Adila saves के आगे लिखा है 16% of हर monthly salary So Adila saves क्या है? percentage इसकी क्या given है? 16% of अब complete हर monthly salary की जगा just salary लिखते है that's it ठीक है? 16% of salary अब 16% का हमें मतलब पता है कि 16 by 100 होता है of mean multiply salary उसकी कितनी सी 21,000 जो अब भी हमने लिखी वो यहाँ पे लिख दीक है अब 16 multiply 21,000 है और divide में overall 100 आ जाने 21,000 के 2 zeros 100 के 2 zeros common है So हम उनको cancel out कर सकते हैं ठीक है? 0000 cancel out होगे 16 multiply 210 So 16 multiply 210 जब किया 6, 0, 0 6, 1 is 6 6, 2's are 12 पहले के नीचे आगे 0 के नीचे cross 1, 0, 0 1, 1 is 1 1, 2 is 2 यहाँ पे add करना होता है So 0 plus cross is 0 6 plus 0 is 6 2 plus 1 is 3 1 plus 2 is 3 तो 3360 रुपीज उसकी saving थी अदिला ने कितने रुपीज सेव किये? रुपीज 3360 Question number 7 The total number of students in a school is 1,650 एक स्कूल की total strength जो है टोटल बच्चे जो स्टूटेंट्स है 1,650 है 70% of the pupils are boys pupils mean students को ही बोला जाता है pupils ठीक है शागिर्थ इत मींस और 70% इन जो टोटल स्टूटेंट है 1,650 में से जो 70% है वो boys है हमने चेकरना है How many girls are there in the school girls स्कूल में कितनी रह जाती है यनि वो 30% रह जाएगा ना इसका ठीक है सबसे पहले हमें जो गिवन था टोटल स्टूटेंट्स 1,650 और boys का जो परसंट बताईगी थी boys से 70% हमने number of girls fine करना है ठीक है हमें boys की percentage given थी not number of boys number of boys fine करने के लिए हमें 70% of total student करना है क्योंकि हमें boys की percentage 70% of total student है यही हमें question में given है यहाँ पे देखें 70% of people यह जो boys है 70% of total student people means students ही है सो हमने 70% को convert कि 70 by 100 और total student में total students put कि है that was 1650 अब 70 multiply 1650 होने है by 100 अब 70 का एक 0 100 का एक 0 से cancel हो गया और 165 का 1650 का एक 0 इस 0 से cancel हो गया तो 7 multiply 165 75 to 35 35 का लगा 5 और 3 केरी आ गया 6 7,042 प्लस 3 45 5 और 4 केरी आ गया 7 वाने 7 प्लस 4 11 तो 1155 नहीं नंबर आफ बॉइज अभी हमें फाइंड हुए है 11155 अब हमने चेक करना था नंबर आफ गर्स नंबर आफ गर्स आएंगी अब टोटल स्टूटन हमारे थे 1650 उन्हें से बॉइज 1155 आके तो गर्स फाइंड करने के लिए अब टोटल स्टूटन में से बॉइज को माइनस करना होगा रहा तो नंबर आफ गर्स इस इको टोटल स्टूटन माइनस नंबर आफ बॉइज 1650 माइनस 1155 जब सब्ट्रेक किया इनको अब 0 माइनस 5 नाट पॉसिबल तो इस 5 को कट करके बनाया 4 और यहां पे 10 बना दिया 10 माइनस 5 5 अब यह 4 रहा गया था 4 माइनस 5 नाट पॉसिबल तो 6 को कट करके बनाया 5 और यहां पर 14 बना दिया 14 माइनस 5 किया 9 और 5 माइनस 1 किया हमरे बास हो रहा गया 1 माइनस 1 लास में 0 है तो 495 हमारे पास गर्ज आ जाएंगी नेक्स्ट क्वेशन है बेरेट है इस पार्टनर इन बिजनर्स हैविंग 60% शेर गैस रुपीज 9000 एस प्रॉफिट पर यह मैं प्रॉफिट पर यह फाइंटी टोटर प्रॉफिट मेड़ बाइडी बिजनर्स इना जियर हमने एक पार्टनर है यनि एक बिजनर्स होता है तो उसमें परसंट शेयर होने की यानि अगर किसी के पास भी उनके पास अगर 100 रुपीज आता है ना प्राफिट आता है तो 60 रुपीज इस पार्टन को जाएगा और 40 रुपीज दूसरे पार्टन को जाएगा ठीक है 60 परसंट का मतलब भी होता है अब क्या हुगा कि उस बिजनस में ज प्राफिट आया और जो इसका पार्टन को था उसको 9000 रुपीज में जिसका 60 परसंट शेयर था उसको 9000 रुपीज में हमने चेक करना है कि उस यहर में फिर टोटल प्राफिट कितना फाइंड हुआ था टोटल प्राफिट मेड बाई बिजनस इन्द सिन्दा वाँन एक ए 60% of total profit यानि उसको 60% मिले है न total profit का वो उसको 9000 मिले 60% total profit में से 60% उसको मिला और उसकी amount बनी थी 9000 तो 60% of total profit is equal to रुपीज 9000 ठीक है जो partner है उसके लिए हम सारा fine का रहे है अब 60% का बनलब 60 by 100 मैं multiply total profit को हम TP लिख रहे हैं ठीक है यहां पर लिख दिया है और इसकी amount बनी थी 9000 अब हमें पता है कि total profit हमने find करना है न तो इस 100 पहले इस 9000 के तास जाके multiply हो जाएगा और 60 नीचे आके divide होगा यानि यह पूरी जब term हमने equation के इधर साइड पे लेके आनी है तो यह invert हो जाएगी यानि 100 ऊपर चला जाएगा 60 नीचे आ जाएगा तो अब total profit is equal to 9000 multiply 100 by 60 आप देखें 100 और 60 रेसिप्रोकल कर गया है न 9000 से जाके 100 multiply होगा और divide होगा 60 इन दोनों को multiply किया 900 थाउजंड आ गया divide 60 किया आप 00 हमारा common आरत इनको cut कर दिया तो 90,000 divide 60 किया तो हमरे पास devian करने के लिए 90,000 को अंदर रखा और 6 से divide करना है 6 minus 6 किया 9 minus 6 3 और 0 नीचे ले लिया 6 5 जा 30 और यह देखें last में अब 3 0 हमारे unsor रहे है 30 minus 30 तो 0 हो गया न यह 3 0 हम नीचे भी ले जाएंगे और इनी को उपर भी ले जाएंगे तो हमरा 15,000 रुपीज जो total profit था जिन में से 60% उस partner ने लिया 60% लेने के बाद उसके पास उस partner के पास जो amount गई थी वो 9,000 थी ठीक है next हमारे पास question number 9 है if शाहिद secured 338 marks out of out of a total of 400 in his final examination what percent of total did he get शाहिद ने secure किया है 338 marks और total marks के ने थे 400 in his final examination उसके final examination final term का exam दिया शाहिद ने 338 marks obtained किये और उसके total marks 400 थे secure करने का मतलब यह होता है secured मतलब उसने obtained किये अब हमने percent of the total did he get हमने इसके marks की percentage निकाल ली है percent mean उसके marks की percentage हमने निकाल ली है जो सबसे पहले हमने लिखा कि उसके obtain marks ले थे 338 से total marks उसके 400 थे अब percentage of marks हमने बनानी है हमेशा जब आपको marks दिये जाते हैं अगर किसी के 10 10 में से 9 marks आते हैं obtain marks समिशा आपके numerator में होते हैं तो numerator में 338 आएगा दी नामिनेटर में 400 आएगा percentage बनाने के लिए हमने multiply 100% करना होता है अब 400 की 2 zeros cancel out हुए 338 divide 4 हो गया अब divide 4 करना है 348 को 33 minus 2 क्या 1 3 minus 3 0 चुकी है अब ये 8 नीचे ले लिया 18 बन गया 4 4,016 8 minus 6 2 1 minus 1 0 तो point लगा के अब ये 2 चोटा पढ़ गया था 4 से point लगा के यहां पर बनाया है 0 तो ये आगए हमारे पास 24,520 ठीक है तो 84.5% उसके marks आ जाएंगे next question number 10 है draw a line in different colors to the following percentages of a 10 cm line हमने percentages of a 10 cm line से हमें जो percentages given है उसके मताबक हमने different color use करते हुए lines draw करने है फिर उन points को उनके उपर mark भी करना होगा अब इसमें पहला question given है 10% हमें 10% of 10 cm line टोटल जो है 10 cm line होनी है तो 10% of 10 cm लिखा 10% mean 10 by 100 of mean multiply 10 cm साथ लिख दिया अब 10 multiply 10 होगा और by 100 हो जाएगा हमें पता है 10 10s are 100 already divided question में भी मारा denominator में भी 100 है अब 100 अंदर रखे जब 100 से divide करेंगे 101 is 100 मारा answer क्या आजाएगा 1 cm अब क्या करना है आपने अब line draw करने के लिए आपने लेना है पहले scale और इसकी उपर सबसे पहले एक line draw कर लें यूजिली जो आपकी margin के end है इन तक आप एक line draw करें ठीक है अब इसकी measurement अभी रही है मैंने margin line के दोने साइट पे इसके यहां तक इसको draw किया arrow head लगा दिया यह अब line बन गी है अब आपने marking कैसे करना है सबसे पहले आपने scale को इस line से थोड़ा सा distance पे नीचे रखना है जैसे यहां पे देखें हैं मैंने scale को इतने distance पे रखें अब सबसे पहले यहां zero लिखाव है scale की उपर यह zero लिखाव है हम इसी तरह एक mark लगा देंगी zero की उपर अपनी line की उपर भी इस जैसा mark आगे अब next one की उपर one के मताबक mark लगा या two के मताबक लगा दिया three के मताबक लगा दिया four five six seven eight nine और ten अब यह 10 cm तक हमारे सारे mark आगे हैं अब क्या करना है scale site पे कर देना है इनके numbering कर देना है यह zero था हमारा यह one था यह two था यह three four five six seven eight nine ten so यह 10 cm के हमारी line बन गए है ठीक है अब इस question में जो हम number one कर रहे थे इसमें देखें हमें one cm आया है so यह line draw करने के बाद one cm यहां पे आया ना इसके उपर arrow लगाया और one cm लिख दिया यह mark हो चुक है that is our answer है हमारी required line थी color में हमने draw कर दिया next हमें जो fifteen percent given है fifteen percent मतलब fifteen percent of ten cm यह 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 वाला सारा procedure मैं नहीं कर रही हूं directly step number two से कर रहे हैं ठीक है अब step number two इसका क्या आएगा fifteen by hundred multiply ten fifteen multiply ten by hundred cm one fifteen multiply ten होता है one fifty by hundred cm और हमें पता है कि जब भी किसी number को hundred से डिवाइड करना है hundred two zeros ना इसके two zeros जो मैंने color की है it means two digits के पीछे point आ जाएगा तो यह two digits हमारे यह दो digits है तो five zero के back side पे point हमारा decimal point यह division by hundred एक procedure है इसके तुरू हम करते हैं direct divide करने के दुरूत नहीं हमें actually पता होता है कि जितने zeros होते हैं divide करते हैं इतने digits के पीछे हमारा point शिफ्ट हो जाता है one point five zero आ जाएगा अब हमें पता है कि as zero at the end not counted तो यह last वाले zero अगर consider नहीं करते हैं तो इसका answer it means one point five centimeter है ठीक है one point five centimeter का मतलब यह है कि one digit पूरा करने के बाद हमें five छोटी lines को count करना है ठीक है so again यह वाली line draw की zero one two से ten centimeter तक अब हमें one point five centimeter चाहिए so one हमारा यह है उसके बाद हमें five lines के तक लेके जाना है तो सबसे पहले ही जहसी scale की उपर यह scale देखें इसके उपर आपको किस तरह lines के बने है one के बाद one two three four five six seven eight nine यहनि इन one और two के तरम्यान हमें nine lines चाहिए और five one line को बड़ा करना होगा one two three four फिर एक बड़ी line है थोड़ी फिर three five five तक ही हो गया six seven eight nine ठीक है तो सबसे पहले हम center में क्या करते है अगर देखा जाए तो center में एक बड़ी line आती है यह देखें center में यह बड़ी line है न तो one point five करने के लिए center में एक थोड़ी line बना दी अब इस बड़ी line के इस side पे भी चार चोटी lines है इस side पे भी चार चोटी lines है मैं draw करती हूँ आप उनको one two three four four lines draw होगी फिर इस side पे भी one two three four यह draw होगी तो अब हमने one point five को highlight करना है तो one point five वाला किया था यह जो center में बड़ी line थी इस तक five one के बाद five चोटी lines काउंट करने है one two three four five तो यह वाला लाइना वारी ठीक है तो अब इसको red color के साथ इसकी उपर इसी line को extend करके इधर arrow बना देते है ठीक है यह arrow हो गया और इसकी उपर लेकर देना है one point five centimeter ठीक है अब next question three centimeter three percent था three by hundred three percent का मल्लब three by hundred multiply ten percent ten centimeter three multiply ten हमने किया by hundred centimeter thirty by hundred centimeter इसका आग्या answer और thirty के two digits है इसमीन two digits के पीछे ही point ने shift होना है तो three zero के पीछे जब point shift होगा तो उसके पीछे हमें खुद एक digit zero खुद से लगाया है जिरो point three zero इसका बना दिया अब zero point three zero का मतलब है कि zero के बाद आपने जिरो एड़ दिया नाट काउंट इना तो it means zero point three centimeter आपने हाइलाइट करना है तो zero के बाद हमने center में एक line लगाई इसके back side के one two three four lines लगानी थी और इसके आगे भी one two three four ठीक है अब इसमें से हमने थी वाली line को highlight करना है थी वाली line यह वाली है one two three ठीक है इसको highlight कर लेना है तो यह देखें यह third वाली line को मैंने highlight किया 0.3 centimeter next 90% 90 by 100 multiply 10 centimeter 90 multiply 10 by 100 900 by 100 00 cancel हुए तो 9 centimeter exactly यह वाला point होगा यह तो बहुत easy question है यहां पर हमने highlight करते हैं 38% 38 by 100 multiply 10 percent 38 multiply 10 over 100 380 by 100 और हमने point two digits होने के वज़ा से eight के बीचे उसको move करना है तो zero at the end not counted तो three point eight को highlight करना है तो center में फाइफ लाइन लाइन लगाई और three point eight count करना है आप यहां पर देखें हमारी जो यह वाली line है ना one two three four फिर यह बड़े वाली five six seven eight यह वाली line जो है यह three point eight है इसको arrow लगा के three point eight सेंटिमीटर highlight कर दिया next two question है five percent और hundred percent यह आपने खुद ड्रॉआ करने अपने